नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि निमजे पी टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, निमजे पी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और निमजे पी टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि निमजे पी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, निमजे पी एक ब्रैंड नेम है, निमजे पी टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, निमजे पी टैबलेट के अंदर सॉल्ट पोजिशन निम्सुलाइड 100 mg और पेरासिटामोल 325 mg होता है निम्जे पी टैबलेट का उप्योग बुखार होने पर शरीर में दर्थ होने पर और सूजन को कम करने के लिए निम्जे पी टैबलेट का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज से सूजन आ गई है तो निम्जे पी टैबलेट दर्थ के साथ साथ सूजन को भी कम करती है निम्जे पी टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्थ होने पर शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्थ होने पर सिरदर्थ होने पर बुखार होने पर दातों में दर्ध होने पर कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में निमजे पी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्द से राहत पाने के लिए निमजे पी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में निमजे पी टैबलेट की वज़़ से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में निमजे पी टैबलेट की वज़़ से कुछ side effects हो सकते हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक या बार-बार निमजे पी टैबलेट का सेवन करने की वज़़ से पेट में bleeding होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि निमजे पी टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है। अधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि निमजे पी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लगातार 10 दिन से अधिक निमजे पी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को निमजे पी टैबलेट को देना recommended नहीं है। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्मी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर निमजे पी टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना निमजे पी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को निमजे पी टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका निमजे पी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।